इंसान को ये सब ध्यान में रखकर सोना चाहिए कई लोग तो ये भी कहते हैं कि जब हम सोते हैं तो हमारी आत्मा कहीं घूम फिर क्या आती है या फिर दूसरी आत्मा एक घूमते फिरते हमारे पास आ जाती है अब जब ऐसी बाते सुनते हैं तो या तो ये अंध विश्वास लगती है या फिर इनसान इनका कुछ ज्यादा ही विश्वास करने लगता है कुछ लोग तो ये कहे कर साफ साफ ऐसी बातों को रफा दफा करते हैं कि ये scientific fact नहीं तो कुछ लोग science को रफा दफा करते हैं ये कहे कर कि science का क्या है वो तो भगवान को भी नहीं मानता कई बार ऐसी भी कहानिया पढ़ने और सुनने में आती हैं कि खासका लड़कों के साथ ऐसी घटाएं घटी कि कोई चुडैल उनकी छाती पर आ बैटी थी और ना उनकी आवाज निकल पा रही थी ना वो हिल पा रहे थे ये सब उनके साथ सोते वक्त हो रहा था पर वो उस वक्त पूरी तरह गहरी नीन में नहीं थे ऐसी ही कुछ बातें पस्चिम देशों से भी सुनने में आती हैं कई लोग इस पर सबूत इखठा करने के इरादे से कैमरा लगा कर सूने लगे कैमरा में कैट फुटेज को जब उन्होंने गौर से देखा तो ये चुडेल तो नहीं दिखी पर जो सो रहा था उसके साथ जो हुआ उसे लोगोंने स्लीप पैरालिसिस कहा मगर स्पिरिच्वलिस्ट का कुछ और कहना है वो कहते हैं कि ये सितूबस नाम की चुडेल है जो दिखने में खुबसूरत होती है वो अकसर लड़कों के साथ सेक्शुल कॉंटाक्ट बनाती है इतना ही नहीं वो फिर उस इनसान की सोल यानि आत्मा का एक हिस्सा चुरा लेती है जिससे वो और स्ट्रॉंग हो जाती है मगर ये विट्टिम जिसके साथ उसने कॉंटाक्ट बनाया था वो धीरे धीरे कमजोर हो जाता है और मरने लगता है इंडिया में भी ऐसी कहानिया ज्यादा तर गाउं से सुनने में आती है गाउं में ज्यादा तर लोग खाट लगा कर छट पे या बाहर ही सोते है और उनके सोने के बाद क्या होता है किसे पता कई लोग तो ये भी कहते हैं कि मोर पंक अपने तक्ये के नीचे रफ कर सोना चाहिए अब ये तो किसी को नहीं पता कि सच क्या है और जूट क्या मगर precaution is better than cure यानि पहले ही सावधानी बरत ली जाए तो इलाज की नौबत ही नहीं आए तो आप भी चौकरने रहिएगा अपनी रक्षा अपने हाथ इस दुनिया में कई ऐसे राज हैं जिनकी हकीकत हम नहीं जानते और भलाए इसी में हैं कि ये राज राज ही रहे तो फ्रेंज आज के लिए बस इतना ही लाइक शेर और सब्सक्राइब करके बेल आइकन दबा देना टेक केर लव यू आल बाहे